नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों आज हम बात करेंगे UXOR यानी कि Unexploded Ordinance Handling Robot के बारे में। ये पूरी तरह से तैयार हैं और अब इनकी टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र की जा सकती है प्राइवेट फर्म्स को, ताकि वहाँ पर इसे बनाया जा सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों state of the art unexploded ordnance handling robot जो कि दोस्तों हैंडल कर सकते हैं, डिफ्यूज कर सकते हैं Unexploded Ordinance जैसे कि दोस्तों बॉम्ब, मोर्टार और मिसाइल्स को। और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर बॉम्ब, मोर्टार और मिसाइल 1000 किलोग्राम के भी हो तो भी ये उसे हैंडल कर सकता है। और दोस्तों एक किलोमीटर की दूरी से भी इसे रिमोट से ऑपरेट किया जा सकता है, यानी कि सेफ्टी भी बहुत ज़्यादा है। और अब टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र के लिए तैयारी की जा रही है प्राइवेट फर्म्स को। और इसे दोस्तों defence research and development organisation की ही एक संस्था रिसर्च एंड डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट ने तैयार किया है। और अब ये तीन लाइसेंस देने जा रही है इसके प्रोडक्शन के लिए और इसने यूज़र ट्रायल भी कंप्लीट कर लिए हैं इंडियन एयरफोर्स के साथ में। और डीआरडीओ के chairman doctor G Satish Reddy ने कहा है कि आर्मी और एयरफोर्स दोनों ही इस प्रोजेक्ट के अंदर इंटरेस्ट दिखा रही हैं और अब हम एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट जारी करने की तैयारी कर रहे हैं। और दोस्तों डीआरडीओ के हिसाब से UXOR एक इंटरनल कंबस्टन इंजन के ऊपर आधारित है और ये स्किड स्टीर लोडर प्लेटफॉर्म जैसे कि जेसीबी वगैरह होती है उसी तरह से काम करता है। और इसकी हर जगह पर मोबिलिटी भी है और साथ ही छह घंटों का ये एंड्योरेंस भी देता है। मेनली अगर कहा जाए तो ये लो ऑर्डर का Unexploded Ordinance को डिफ्यूज कर सकता है और ये एक abrasive water jet cutting machine से लैस होता है। और इसकी दो मैनिपुलेटर आर्म्स होती हैं, पहली जो हैवी बॉम्ब लगभग 1000 किलोग्राम तक के को हैंडल करने के लिए होती है और दूसरी तरफ कटिंग नोजल लगी होती है। और इसके जो सात एक्सिस मैनिपुलेटर होते हैं वो नोजल को होल्ड करते हैं और अब्रेसिव कंपाउंड इसके अंदर यूज़ किया जाता है स्टील को भी काटने के लिए, जो कि लगभग 25 एम एम थिक हो सकता है, फिर भी उसे काट दिया जाता है और साथ ही इसे सेफ बनाता है फ्यूज़ को हटाने के बाद। और इसके लिए एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट जारी किया है रिसर्च एंड डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट ने, जो डीआरडीओ के अंडर में ही एक लैब है। और अब इसकी रिप्लाई उम्मीद की जा रही है कि ओरिजिनल मैन्युफैक्चरर से ही आ सकती है जिसके पास सफिशिएंट एक्सपीरियंस हो और एक्सपर्टाइज हो और साथ ही वह इसके प्रोडक्शन के लिए काम करने की भी इच्छा रखता हो। और साथ ही ये भी उम्मीद की गई है कि जो भी फर्म इसके लिए काम करने की इच्छुक होगी वह टेक्नोलॉजिकली भी पूरी तरह से साउंड हो और साथ ही सप्लाई को भी इंश्योर करती हो उसी क्वालिटी स्टैंडर्ड से जिसके हिसाब से ये चाहिए होगी। और दोस्तों ये Unexploded Ordinance Robot किस लिए इंपॉर्टेंट है, इसका कारण ये है, एक साइंटिस्ट ने बताया है कि जो Unexploded Ordinance होता है वो एक्चुअल में जब लॉन्च किया जाता है या कहीं रख दिया जाता है तो वो रिलीज नहीं हो पाता, तो और भी ज़्यादा खतरनाक हो सकता है।
जैसे जैसे उसका चार्ज खत्म होता है तो वो और ज़्यादा सेंसिटिव हो जाता है और डिस्टर्ब कर सकता है और ज़्यादा डेंजरस हो सकता है हैंडल करने के हिसाब से। और डीआरडीओ ने यह भी बताया है कि Unexploded Ordinance Robot के अंदर कई डिग्री की फ्रीडम मिल सकती है, जैसे कि इसके अंदर मैनिपुलेटर आर्म्स है और साथ ही कटिंग मैकेनिज्म भी है किसी भी Unexploded Ordinance को डिफ्यूज करने के लिए। तो दोस्तों एक्चुअल में ये मेक इन इंडिया के तहत ही किया जा रहा है और आत्मनिर्भर भारत के हिसाब से ही ये सारी चीज़ें की जा रही है और इंडिया की प्राइवेट फर्म ही इसे इंडियन आर्मी और एयरफोर्स के लिए बनाएगी। धन्यवाद, जय हिंद।